मुंड़ा पांडे थाना च्छेतर में दुष्कर्म के मामले में नहीं हुई आरोपी की गिरफतारी महिला ने SSP को दिया शिकायती पत्र जनपद मुरदबाद के मुंड़ा पांडे थाना च्छेतर निवासी महिला का आरोपे की बीटी 24 साड़िक को उसके साथ गाउं के ही रहने वाला एक यूबक्त बबलू उर्फ हरी शंकर उसके घर में घुसाया महिला घर में अकेली थी उसने तलवार के दम पर महिला के साथ दुष्कर्म की गटना को अंजाम दिया और महीला के शोर मचाने पर महीला का पती वा अन्य लोग आ गए सबीने आरोपई को पकड़ कर पुलिस के हबाले कर दिया आरोपई की पुलिस ने आरोपई से साथ गाट कर 151 में चलान करने के बाद उसे छोड़ दिया जिससे महीला काफी परेशान है महिला का आरोपे की पुलिस ने आरोपी बबलू और हरी शंकर को दुश कर्म के मामले में गिरफतार नहीं किया है इस मामले में उसने पूर्व में भी SSP को एक शिकायती पत्र दिया था लेकिन फिर भी कोई कारेवाही नहीं हुई जिसके बाद दुवारा से महिला ने SSP को शिकायती पत्र देते हुए आरोपे की गिरफतारी की मांगी है महिला का कहना है कि इसमें पुलिस ने आरोपी से साठ गाट कर रखी है और उसे गिरफतार नहीं कर रही है महिला ने SSP से अब इंसाफ के गुहार लगाई है कर दूंगा वो नहीं करा तो तेरा मडर कर दूंगा और उसके वाद वो बलत कार करने के वाद घर से निकल ला था तभी मैंने सोर मचाया तो मेरे घरवालों ने पकड़ लिया कि अब कि घचना आई है यह जो अब इस तारिक की ठाने पर गए था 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 कोई सुनवाई नहीं हुए अब एससके कारा लाएं क्यों आए है अर्व्युचर की छुप लिज्सा थ सुनवाई नहीं कर रहे मेरे कप्तान घिंवी कोई जवाब नहीं दिया उन्हांने वह जो कुछ नहीं कहा ऩng Cape Rossi कर्थार प् кажд न lei हूं अप्य में जंटें पक्से का लिए नहीं में मलिक ने किस से पैसे खाएं हमिस्टे लोसे रोक्न ह अच्छा जाती हूं उसे सजा मिले जैसे उसने मेरे साथ में बलतकार करा है उसे सजा जरूर मिले उनने मेरी गड़तन के तलवार रखे एसे सजा जाती है हूं मैं चाहती हूं कि उसे सजा दें वो